हलो गाईज, वेलकम टो यूर चैनल, MBA वाला तो पब्लिक डिमांड पे, स्टूदेंट्स की डिमांड पे, क्योंकि यहां चलता है बच्चों का प्यार तो उस डिमांड पे मैं ले आया हूँ आपके लिए, जो आप लोग बार बार मांग रहे थे मेरी, यानि कि आपके प्यारे राहुल वाटला सर की, कैट की जर्नी यह जर्नी आपको बताएगी कि कैसे कैट को एस किया जा सकता है कैसे कैट को 99 प्लस परसेंटाइल से फोड़ा जा सकता है तो guys इस कहानी को शुरू करते हैं और जानते हैं कि मेरी जो जरनी थी वो कैसी थी क्या को hiccups थे या शुरू सही मेरे mock test में percentiles आने शुरू हो गए थे तो guys क्या कहानी होती है उसको समझते हैं तो अगर आप भी चाहते हो कि आपकी कुछ ऐसा scorecard देखे 99.46 percentiles right एंड उसमें around 99.85 percentile in quant तो यह सब numbers कैसे crack किये जा सकते हैं इनको अब समझते हैं guys very simple सबसे पहले आपको search करना है कि आप किस particular topic में वी को यानि कि quant verbal या LRDMS कौन सा section ऐसा है जहां आपको सबसे ज़्यादा परशानी होती है for example मेरा quant background था right आप कवरवाल हो सकता है so the first thing what I did was identifying what is my weaker section एक बार जब पता चल गया कि यह culprit है right यहां पर मैं फस्ता हूं तो सारा का सारा strategy इसके हिसाब से बनाया गया right आप इसी process को थोड़ा सा उल्टा कर देना अगर आप इसमें स्ट्रॉंग हो तो right मैं इसकी हिसाब से बताऊं कि अगर आप क्वांट और्येंटेट टूडेंट हो आपकी क्वांट अच्छी है बेसिक क्वांट आता है और वर्बल नहीं आता है क्योंकि मेरे साथ तो वही सिच्वेशन थी right आपके साथ हो सकता है सेच्वेशन हो हलका से स्विच कर देना एंड इस स्ट्राइजी इस डेफिनेटली गूंट वर्क फर यू बस थोड़ा सा कंसिस्टेंसी दिखानी पड़ेगी तो मैंने रिलाइज कर लिया कि भाई वर्बल दिक्कत है तो मैंने ठीक है अब एक काम करेंगे मंडे से संडे का अपने टाइम टेवल बनाया क्योंकि वर्बल वीक था मंडे से फ्राइडे तक लगा दिया अपनने वी आरसी पहले तीन करें एक दिमाग रिक फास्ट और गेंगे रेडी फॉर इनीफिंग वटेवर जॉब यॉर दो आपने क्या करना है आप सुबह सबसे पहले दो आरसी लगा लो बस आपने आदा घंटा पहले उठना जीस समय उठते हो और उस आदा घंटा पहले उठके आपने कि करना आपन तो आप सबसे पहले सब उठोगे एक्दम दिमाग फ्रेश होता है सबसे बड़िया स्टेज चल रही होती है उस समय जो सोच रहे होते हैं अपने बेस्ट पोटेंशल पर सोच रहे होते हैं आप कौन ट्रक दो तो मैंने उठा के क्वांट और L.A.D.I. को उल्टा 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 अल्टरनेट डे में डाल दिया यह कहानी मेरी चली फर्स्ट के एक दो महीने मैंने प्रेपरेशन स्टार्ट की थी लेड़ेस से मार्च में तो मार्च और एपरेल मैंने ऐसा खेला यह तो गए मंडे टू बेसे के ना वो सेट हो जाता है कि उसका जो वीकर सेक्शन होता है जिससे आप डर के प्रेपरेशन छोड़ देते हो वो वाला सेक्शन भी सेट हो जाता है ठीक है इसके अलावा सेटरड़े को मैं लगाता था एक सेक्शनल टेस्ट सेक्शनल टेस्ट होता था मैंने जो भी मैं कर रहा हूं उसका फाइदा हो रहा है क्योंकि यहां नंबर आ फिर मैं करता था एनलेसिस अब एनलेसिस में क्या करता था मैं कि देखता था कितने साही हुए क्या मेरी स्ट्राइड़जी साही थी पेपर को अटेम्ट करने की क्या मैंने एक आर्सी जाधा दो अटेम्ट न जाथ कौन सा सेट उठाना चाहिए था क्या मैंने गलत सेट उठा लिया और क्वांट में तो गाई सिली मिस्टेक शुरू में तो होती ही थी ऑनेस्ली क्योंकि जल्दी करना तो फॉर्स टाइम यूवर टार्गेटिंग कि कोश्चन ज्यादा आता है पर टाइम कम है तो कौन सा फॉर्मला आपके दिमाग से निकल गया कौन सा टाइप का कुश्चन आप क्रैक नहीं कर पाए तो मैं उस मास्टर नोट्स में वो क्वेश्चन लिखा करता था जो मुझे लगता था यार यह तो छूटा सा कैच है यह पकड़ना चाहिए था या फिर मैं फॉर्मले में कहानी जो थी इसमें मेरे को अब डर था मेरा वर्बल से वो निकल गया था यह निकालना बहुत जरूरी है और मैं आपको बता दूँ सबसे डिफिकल्ट स्टेज भी यही है मेरे इस आप से 40-50 परसेंट लोग जो इस जरनी को बीच में कुट कर देते हैं वो यहीं करते पहले दो महीने में इसके बाद जो बंदर टिक गया वो लास तक टिकता ही है पहले दो महीने में बच्चा जो है 15 दिन सबके लिए टाफ होते हैं मेरे लिए यानि कि आपके राहुल सर के लिए भी पहले पंदर दिन असान नहीं थे कि सीधा मैं गया और मैंने क्याट फोड दूँगा नहीं करनी क्याट लगता मैं इसके लिए बना ही नहीं यह सब बाते आपके दिमाग में आप अगर अपने 15-20 दिन उठके आपने लगा ली ना रोज सुबह दो आर सी अगर आप वर्बल में भी को कौन्ट में को तो 20 सवाल फिर आपकी जरनी गाई शुरू हो ग यह जब दो महीने कहानी हो गई बेसिक सेट हो गया फिर मैंने जरनी को आगे बढ़ाया अब अगली जरनी जो थी वो थी मेरी उसके बाद के तीन-चार महीने तुमार्च अप्रिल खत्म हो गया उसके बाद आपकड़ो में से जून जुलाई अब यह लोगों के लिए वेरी करेगा अलग-अलग लोगों के लिए अगस्त और सेप्टेंबर मैंने एक दो तीन-चार पांच पांच महीने यह खानी के लिए हो सकता है किसी को इसमें अक्टूबर भी लग जाए यह कहानी क्या है यह वो कहानी है जब और अफंच और अजटूब काउन अच्छ ए करेंगे अगडरा का क्वाण अच्छ हलोतों रहते है और और क्रिटिकलूर यह वह चलिक निंग में पैर्ण सम्री वाला पांट वालब अच्छ आ है इन दिनों मैं आप तीनों सबजेक्ट पढ़ते हो क्वांट भी लाडी आ कहा है तो मेरा मॉर्निंग जो था हो जाता था रर्सी को से से अब आप ती पर कमांड आना शुरु हो गया था क्योंकि क्वांट एक ऐसी चीज है जिसके लिए आप बैठ गए तो अब ऐसा नहीं कि आपको आदे घंटे बैठना ही बैठना है देखो आर्सी के साथ क्या है आर्सी आप कर रहे हो तो एक आर्सी स्वाल करने में आपको 10-15 मिनिट जाएगा दो आर्सी स्वाल करने बैठे गोए तो स्वादे घंटे की सेटिंग हो गई है पर क्वांट में ऐसा नहीं है क्वांट तुम्हें अपने ऑफिस के साथ साथ किये चला हूं लंच ब्रेक है चार सवाल लगा लिए दोस ने बुला दिया एक सवाल करके उठके चला गया दो मिट का एक सवाल है ट्रेवल कर रहा हूं तो मेट्रो में कोश्चन सॉल्व करता हूं तो कवांट एक ऐसी चीज है जिसके आप इन दा मिडिल उसको सैंडविच कर सकते हो ओफिस टाइम में डे टाइम में फ्रेंट्स को टॉपिंग टाइम में कोश्चन लगा दिया ट्रेवल करते हूए आप कहीं पे भी कोवांट क के दो चार दो चार कोश्चन नकालके साइड हो सकते हो आपको लगादार बैठने की जुरूत में होती तो यह में डे टाइम में साइड कर दिया गता हूँ एलाड यह में करता था रात को वापस आगए डे खतम हो गया कॉलेज टून्ट तो कॉलेज से वापस आ गए ऑफि अगर आप वर्बल में अच्छे हो और कौन साइड में वीको तो आप इस वाले पार्ट को इस पार्ट के साथ स्विच कर लो राइट क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप जिस पार्ट में वीको उसको सबसे फ्रेश माइंड वाले जोन में करो अब मेरा कौन ठीक था अच्छा तो एला डिए थोड़ा सा क्वांट औरियंटीड होता है आपका वहला माइंड डेवलाप होता है अप्टीड वाला तो मेरे थोड़ा असान होता था इसको नाइट में करना दिमाग चल जाता पर अगर मैं इसको रात में डाल तो मुझे तो नीन आती थी आपको भी आती है मैं जानता हूं अगर आती है तो बता देना कार्ण में सरा में भी आ जाती है इसलिए मैं उसको सुपर सुपर करता अभी अभी फ्रेश उठे है स्लीप डिप्राइवड है नहीं क्योंकि अभी तो सो के उटे हैं साथ अट गंदा तो मैं मस्त लगाता था सुपर अब यह व वह वाला स्टेज होता है और यह इंपोर्टेंट स्टेज तो है पर हां इस स्टेज में लोग जो है अपनी प्रिपरेशन बीच में छोड़ते नहीं है यह वह ली स्टेज है जो डिटर्माइन करेगी कि आपके अगले दो महीने की जर्नी कैसे होने वाली है आपके मॉक्ट कर रहे जाते है क्योंकि बहुत वास्त होता है तो यह आप अपने इसाफ से मैनिपुलेट कर सकते हो पर मैंने इसको अगस्त में ही निपता दिया तो मेरे पास दो तीन महीने थी आप सेप्टेंबर तक निपता सकते हो कोई दिक्कत ने दो महीने फॉर मॉक टेस्ट एनलेस मॉक टेस्ट दे रहे हो विदाउट एनलेसिक कोई सेंस नहीं मॉक टेस्ट देके दिन बेकार गया तो गैस्ट जबाब ने मॉक टेस्ट दिया अगली दिन उसका अनलेसिस करना समझना है कहां गलत खेले कौन सा वो गलत स्टेप था जिसकी वैसे पर सेंटाइल नीचे आई मार्स कमाएं कौन सा वो सही स्टेप था जिससे परसेंटाय उपर गई बहुत सारे लोग ना एक गलती करते हैं वो सिर्फ अनलेसिस में यह देखते हैं कि यार इतने कोश्चन सही इतने मार्स मैं बढ़ रहा हूं या मैं तो ड्रॉब हो गया पर वो यह नहीं करते कि गलतिया क्या थी वो यह कर लेंगी कौन सा कोश्चन उनको छोड़ देना चाहिए था पर यह नहीं करते कौन से कोश्चन में उन्होंने सहीप लेगिया वो भी इंपॉर्टेंट है आप अपने आप से पूछो कि यार मैंने यह यह मेरे से बना था यह सैट अच्छा था यह सैट मैं ने बना दिया उस सेट को भी नोट करते हुए चलो जो आपसे बन जाते हैं लाइक मुझे पता था कि जो भी आपके सुडूकु वाले या जिनको आप टैबिलर फॉर्मैट वाले बोलते वो सेट मेरे लाडिया के होते ही होते हैं मेरे को पता था अरेंजमेंट और येंटे आपर अगर आगे ज्यादर टफ डवलागे तो पीच आप पड़ाएंगा कोई ग्राफ वला आया तो मैंने फॉड़ना ही फोड़ना है पर्सेंटेज और इंटेडबाएं मैंने हमुड़ना ही फॉड़ना है तो यह भी ऐनलाइस करो कि मेरी स्ट्रेंथ क्या है और वो सब आपको यहीं भेहोंगी जब यहां लगा रहे होगे रोज रात को और जब यहां पर टेस्ट में देख रहे होगे अनलेसिस करेहों तब और फिर उन अनलेसिस के साथ बनेंगे नोट्स जो आपके मास्टर नोट्स चल र सबसे पहले उनके साथ कमफोर्टेबल होना बहुत ज़रूरी है आप लोग क्या गलती करते हो आपको गाइज माल लेते हैं कौंट पसंदे मैं प्रिपेर कर रहा हूं क्या प्रिपेर कर रहा हूं आज मैंने कौंट कर ली चल ठीक है अगला दिना है मैं क्या करें वर्बल करने का तो मन करनी रहा पसंद तो क्वांट है चल आज फिर क्वांट कर लेते हैं हफते के चार दिन में आप को आट काई ओवर्डू करे जा रहे हो और जो चीज वीक थी वो करनी रहे हो यहीं पर आधे लोग फेल हो रहे हैं यह स्ट्राट्टी बनाने में पहले दो महीने आप गाइस डेडिकेट कर दो उस सब्जेक्ट के साथ मेजर ली जो आपको लगता है आपके और कैट के बीच में खड़ा हुआ है चाहिए वो कॉंट है वर्बल और बाकी दोनों सब्जेक्स को अल्टरनेटली प्लेस कर दो तो मालने तें जैसे मैंने दिखाया मेरा आर्सी भी तो लगी रहे हैं अब इस टाइम पर जब मैं खेल रहा था तो मेरा मौक जो मौक टेस्ट के नंबर है वह अराम से 70-80 क्रॉस करने लग गया थे हर पेपर में 80 प्लस तो मारता ही था जरनीती 100 पार कराने की 100 पार कराओगे तो 99 से तो उपर पर सेंटाइल आनी किरेंटी है पेपर तब भी आजा तो भी तो अब यह भी यह बात तो मैं बात कर रहा हूं जब मैं रीसेंट वाले कायट दे रहा था दो जार इकिस वाले की बात ठीक है तो अब 80 पार आ गया तो सबका एक सैचुरेशन होता है तो मेरा जो सैचुरेशन था वह अभी आया नहीं था सब्सक्राइब आएंगे सुझापके बोलोगे सर पेपर तो सतर आएंगे 40 मैंस के फिक्स हैं 30 अला रडिया के फिक्स हैं और मैंस का भी मेजर मिनीमुम चालिज था हूंट का मिनीमुम चालिज था मैं कुछ भी करके 15 16 बनाई लेता था और वह करके आपके 45 48 नमबर बनते अब सारा खेलता वर्बल का अगर वर्बल में 25 नमबर आ गए तो 100 बात अब वर्बल में नमबर बढ़ रहे हैं 15 18 20 अभी बढ़ रहे हैं फिर आपके बास आता है लास्ट में घूंके आपका अक्टूबर और नमबर अब यह वो टाइम है जब आप अपने स्कोर को मैक्सिमाइज कर सकते हैं यह है आपका बूस्टर ठीक है तो पहले आपने डर निकाला फिर आपने कॉंसर्प्स की त्यारी करें अपने अंदर सारे कॉंसर्प्स भड़ लिए अब उन कॉंसर्प्स को कि मेरा वीकर सेक्षन यह है तो मॉर्निंग में तो मैं उठके वर्बल लगाता ही रहाओ छे से साथ महीने लगातार मैंने सुबह उठके सिर्फ वरबल के दो या तीन आर्सी आर्सी दो आरसी दो आरसी फिर थे ठक गया तो अब ओड वन आउट और वन आउट से थक गया तो पैरा समरी पहले 15 दिन तफ लगते थे फिर यूजवाल होने लगा फिर हैबिट बन ने लगी फिर देखने लग जाए फिर अब जाग होने लगा फिर लगा कि हम खुद कोछिण बना है पर प्रैक्टिस और टाइम देना पड़ेगा आप एक महीने में रिजल्ट हुणने जाओंगे तो कुछ भी नहीं होगा ठीक तो ये मेरी मॉर्निंग्स होती थी अब उसके आएगा पूरा का दिन मेरा होता था ये मंडे को मैंने 100 सीरीज वाले कोशन लगाने सब्सक्राइब करें 100 पूर्शन दोने अरिफ्मेटिक एलजेब्रा तो में ट्री एलाइडिया वर्टेवर ट्यूज देव लगता था मॉक टेस्ट कुछ अब तो भी पराने वाला था दो मॉक्त वेंड़न देवर इसी टेस्ट का अनलिसस पता लगाता था का फेस हो रहा हू अनलिसस पर बेस होते था फिर अटेस्ट के बाद ये बेस होता था फिर्स एयर टेस लगाता था से पता चलता था क्या में सब चलरी है और साटेड़ी को फिर मैं करता था सबुत भी design ale Double Software फेस होता आव से भाग के आऊंगा क्योंकि मैल्ट। डाउन करना है फ्रस्ट्रेशन जो स्कूर नहीं बढ़ रहा जो कि जब आप यहां पर लगातार मॉक्ट टेस्ट अगर गिनोगे तो एक मॉट कि यहां लग रहा है और स कर रहे हूँ और रिलाइज हो कि यार फिर से चोटी मिस्टेक हो गई यहां पे आतीय फ्रस्ट्रेशन में 55 आया फिर अचानल क्office तो आगया सिली मिस्टेक्स कर बेट है फिर आती है फ्रेस्टेशन उस फ्रेस्टेशन को दूर करेगी यह सबसे आपने उपर सेल्ड आउट करता है और उसको निकालना है ना गाइस तो यह कहानी बहुत जरूरी है ठीक है अब आपका जब यह मामला सेट हो जाए कि सबसे तो देखो संडे के बाद स्ट्राटेजिकली मंडे को यह वाला हंड्रेट सीरीज वाला डे डाला गया है अब आपने मौक टेस्ट लगाया उसका एनलेसिस किया आपको रिलाइस हुआ क्वांट में जोमेटरी खराब चल रहा है तो जोमेटरी के हंड्रेट कोश्ट हो तो मौक टेस्ट के तुरंद बाद ही आ जाएगा और इस वहले मौक टेस्ट के तुरंद बाद पीवाईक्यू दा जाएंगे तो आपके पीवाईक्यू कवर भी हो गया मौक टेस्ट भी कवर हो गया प्रीवेस यह टेस्ट भी कवर हो गया और साथ ही साथ आपने उन और टोपिक जो आप टेस्ट में खरआप किये क्यों क्यों कि वह सबसे जादा आता तो च्या करूँ में तो शुरू हो गए मैघ ninety करे जा रहे हूं आप क्यों पर टाइम इंवेस्ट करें जारे हूं एलजबरा की नी भन रहा तो उनको लगा और यार रिडिग कॉंप्रेंशन नी बन रहा तो उसका पीड़ाओ न सबसे ज्यादा इसान है तो बढना क्योंकि वह तुझे आता है तुझे जो तेरे से नहीं बनता इसलिए उसके साथ टाइम स्पेंड कर तब ही बात बनेगी नई तो बाद में पच्चता आएगा 90% लोग यही गलती करते हैं जो आता है वो ही पढ़ते चले जाते हैं स्ट्राटेजी के लिए अपने टाइम को स्पेंड नहीं करते हैं और इसलिए वो लोग सब गडबड़ कर बैठते हैं तो मेरे क्याल से अब आपको समझ में आ गया कि आपको कैसे करना है राइट यह था मेरा प्लान लास्ट के दो महीने का और इसमें अगर मैं आपको सच बताओ तो मेरा स्कोर जो है वो 85 जो कभी-कभी चले जाया करता था मिनिमम बहुत रैंडम स्कोर आता पर नवंबर जब फिक्स था यह तो फिक्स हो गया था शोक कि 25 तो वर्बल में आएगा आएगा तीस एलाइडिया में आएगा आएगा पेंतालिस पॉइंट में आएगा आएगा टोटल मिला ऑगे सो इसकी गरेंटी होती है उसको जो भी एक्स्ट्रा आजाए तो बोनस एक आर्सी सब्सक्राइब करना और पैरा समरी क्योंकि वो भी असान होता था क्राक करना दिफिकल्टी आती थी पैरा जंबल में क्योंकि वो पूरा टीटा बेस होता था 3214 1432 दो-दो के पेर मिलते थे पर कन्वीजन यह होता था कि 3214 यहां बहुतना तो इसलिए कि वहीं कर सक्षिय था हो सकता आपका जच्छा मेंगे अफ्क्राइब क सब इक स्टुडेंट और एक इंजिनरिंग स्टुडेंट ओक आए टी एनए टी एक ऐसे कॉलिज के स्टूड्ट या फिर आपने भी अहिए टिक त्यारी करी थी मैच ट्रॉंग तो आपके लिए बहुत करने वाला है ठीक है और लास्ट में जब आपके स्कोर बढ़ना शुरू हो जाए जब आप स्कोर ना भी बढ़ रहा हो तो कुछ चीजों का ध्यान रखना डेडिकेटेड रहना जर्नी शुरू करी एंड तक जरूर जाना ओलम्पिक्स में भी जब फर्स सेकिंड थर्ड मैरेथन वाले आ जाते हैं बागी लोग भाग के मैरेथन खतम करते हैं बीच में मत रुको क्यों कि आपको नहीं मालूम है यार कि खुश सकता है कि आपको जो लग रहा है कि यह नंबर तो किसी काम के निया उस पर भी एक अच्छा कॉलेज मिलता हो आपकी प्रोफाइल अच्छी हो कि उस पर सेंटाइल या उस स्कोर पे भी आपको कॉल आ जाए तो डरने करना ही पेपर खतम जरूर करना ये जर्नी खतम जरूर करना पढ़ाई पूरी जरूर करना। और महनत पूरी और अच्छा कि पूर failure करना ओर लगए लदना ना उस पर वीच में भागना याककंव और क्लीक्स ओं जुन्हें बोला हो आपसे कि आपसे नहीं होगा उनको गलत रूफ करना है अगर यह आग मन में जला लीना और यह आग कोई नहीं बुजा सकता आपको टाइम पास करने के लिए मुझे मोटिवेट नहीं करना पड़ता कि यार सुबहोट की यार एक बार इस्ता ज जरूरर चलाना है क्यों क्यों अपने अंदर सी आजाता है वह एक बंचों कि उसके लिए मोटीवेशन किसके लिए चीए पढ़ाई करने तो गाइस याद रखना बहुत सारे लोगों गलत प्रूफ करने डिटर्मिनेशन ही की है आज सोच लिया मैं 99% फोडूंगा बहुत स से बोल दिया और दो दिन बाद खुदी भूल गए वो किये हुए वादे जो खुद से किये थे तो क्या होगा यार फिर कुछ नहीं होगा लड़ना है और सेल्फ डाउड मत करना बीच में बहुत से दिन ऐसे आएंगे जब तेरे को लगेगा कि लगता है मेरे से नहीं होने का बहुत से दिन ऐसे आते थे मेरी जर्नी में भी आया था कि मेरे से कहा था यहर मैं नहीं कर रहा भी यह reading comprehension और मेरे को बनाना ही नहीं है यह और RC मेरे को करनी ही नहीं है reading और मेरे को नहीं समझ में आता है सारे option एक जैसे लगते हैं बहुत दिन लगा बहुत बार मैंने RC को द सुबह नहीं उठोंगा और वापस अपनी नॉर्मल लाइफ पर पर रात को सोतों वापस याद किया कि मैंने जरनी स्टार्ट क्यों की थी और अंदर से आवाज आए कि एक दिन और एक दिन और फिर वह आज बदल के उने लगे कि भाई तू फोड़ेगा तू फोड़ेगा त इसने इतनी परसेंटाइल मारी फिर होती है चीज़े समय लगता है अब यह मान ले कि तू रुखेगा नहीं अगर तू इस वीडियो तक पहुझ गया या अगर आप मेरे पाइनियर के स्टूडेंट हो या नए स्टूडेंट भी हो और आप इस पॉइंट तक पहुझ गयो गैस लिख देना कि ना मैं रुकूंगा और ना ही मैं जुकूंगा सर आपकी तो कुछ परसेंटान नहीं थी मैं इसको भी फोड के इससे आगे निकलूंगा और उस कमेंट को मैं लाइक करूँगा नवंबर में जब आप उसको फोडोगे ठीक है तो टार्गेट एक मैंने बेसिक सा सेट किया यह तो कुछ भी नहीं आप इससे जदा फोडोगे क्योंकि आपकी वर्बल मेरे से अच्छी होगी और आप करोगे क्योंकि आपको वाइस वर्बल के अच्छे टीचर हैं मैंने तो सारी त्यारी खुद से गी थी तो इस प्लान किये थे पर अब आपके पास सारा मौका है सारी डिटेल इंफोर्मेशन है यूट्यूब है सब कुछ फ्री हम आपको प्रोवाइट करवा रहे हैं काफी सारी चीजें जाओ और फोड़ो मेरी बेस्ट आपके साथ हैं जो डिमांड करोगा मैं वीडियो लाते रहूंगा पर मेहनत दोनों तरफ से होग कि मेहनत सची होनी चाहिए फोड़ तो आप कुछ भी दे सकते हैं साइनिंग आफ रहूल बाटला बाई